Welcome to all dear students. आज हम अपने नए यूनिट एज से एज से अपने Arithmetic की शुरुआत करते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपने यूट्यूब चैनल का नाम EkClassOr, जिस पे आप अभी पढ़ाई कर रहे हो, और मेरा नाम Pradeep Sir है। तो चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। और इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपने टेलीग्राम, आप अगर टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किए हो, क्योंकि जितना भी पढ़ाया गया है उसका अगर पीडीएफ इस टेलीग्राम पे मिलेगा, इस ये लिंक है, यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप टेलीग्राम ग्रुप में चले जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले चैप्टर से। और क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में आपको उपलब्ध हैं, इंग्लिश में और हिंदी में। तो इंग्लिश में the sum of ages of father and son is sixty year. If six year ago father age was five times of his son age, the age of son after six year is. या हिंदी में बात करें कि पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का योग साठ है। यदि छः वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु की पाँच गुना थी तो छः वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या होगी। तो चलिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये अपना क्वेश्चन साइड में लिख दिया मैंने और शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चन से। तो इसमें कहा गया है कि पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का योग साठ वर्ष, छः वर्ष बाद, तो हम ये लिखते हैं कि ये फादर है और ये सन है, लिख दिया हमने। अब इसने कहा कि छः वर्ष पहले, छः वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु की पाँच गुना थी। मान लेते पुत्र की आयु की एक्स है तो पिता की आयु पाँच गुना मतलब फाइव एक्स हो गई, हो गई। और ये थी छः वर्ष पहले, छः वर्ष पहले, सॉरी एक मिनट, मैं आपको सही से ही लिख देता हूँ इसमें, जिसमें और भी थोड़ा आपको, छः वर्ष पहले ये थी, ये फाइव एक्स हो गई। और वर्तमान में, वर्तमान में क्या हो गई, अगर, अगर छः वर्ष पहले पुत्र की आयु एक्स थी और फादर की आयु फाइव एक्स थी, तो छः वर्ष बाद का मतलब छः साल और जुड़ जाएंगे। तो हम करेंगे फाइव एक्स प्लस सिक्स और एक्स प्लस को सिक्स, क्योंकि छः साल बाद ये हो गया। अब इसने क्या दे रखा है क्वेश्चन में, इधर क्वेश्चन में देखिएगा आप रेड कलर से कि वर्तमान आयु का योग साठ वर्ष है और वर्तमान अपनी कितनी है, अपनी वर्तमान है five x plus x plus six. तो आइए इनका योग करते हैं।
ये इधर थोड़ा क्वेश्चन ले लेते हैं। और हाँ, तो वर्तमान आयु का योग दे रखा है साठ वर्ष, तो फाइव एक्स प्लस को सिक्स प्लस को एक्स प्लस को सिक्स इक्वल टू साठ, साठ दे रखा है। ये साठ को थोड़ा सही लिख देता हूँ मैं, साठ वर्ष दे रखा है। तो इस प्रकार से हम फाइव एक्स और फाइव एक्स और एक्स कितना हो गया सिक्स एक्स, और छः छः बारह हो गया, बारह बराबर सिक्सटी। तो इस प्रकार ये लाइन ड्रॉ कर देता हूँ मैं, और यहाँ से करते हैं कि सिक्स एक्स बराबर कितना को बारह इधर चला जाएगा, तो बारह इधर चला जाएगा और साइड में से बारह निकालेंगे तो हमें पता है अड़तालीस आ गया। तो x बराबर कितना आ गया अड़तालीस बाई सिक्स, तो आठ छिकी अड़तालीस, तो x बराबर आ गया आठ, x बराबर अपने पास आ गया आठ है। पूछा क्या है कि छः वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या हो गई, x क्या है अब फिलहाल है, तो वर्तमान में पुत्र की आयु कितनी हो गई, वर्तमान में, वर्तमान में ये मैं कलर चेंज कर देता हूँ, वर्तमान में हो गई x प्लस को सिक्स थी, एक मिनट, x प्लस सिक्स थी, x का मान अपने पास आठ है, तो आठ प्लस को सिक्स इक्वल टू चौदह। ये कब की थी, ये थी अपने पास आई है वर्तमान की, और अब हमें पूछा है छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद का मतलब होता है कि ये वर्तमान के छः वर्ष बाद प्लस कस है, तो चौदह प्लस को छः तो कितनी हो गई बीस वर्ष। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बीस वर्ष पुत्र की आयु थी। तो देख लेते हैं क्वेश्चन में अपने पास ऑप्शन बीस वर्ष है कि नहीं है। तो हम देखते हैं कि अपना पहला ऑप्शन ही बीस वर्ष दे रखा है। इस प्रकार हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं कि five year ago the total of the age of father and son was sixty year. मतलब कि पाँच साल पहले, हिंदी में भी देखते जाएंगे कि पाँच पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व या पाँच साल पहले पिता और पुत्र की आयु साठ वर्ष है। Age of son is twenty five of the age of his father, मतलब पुत्र की आयु या, या जो बेटे की आयु है ना अपने पिता की आयु का पच्चीस प्रतिशत है। तो पिता की वर्तमान आयु then the present age of the father, तो पिता की वर्तमान आयु क्या होगी। तो चलिए इसको हम देखते हैं।
ये इसको साइड में कर देते हैं क्वेश्चन को और बिल्कुल तरीके से देखते हैं। तो हम वो लिख देते हैं इज फादर और ये हो गया सन, सॉरी इधर कर लेते हैं हम इसको, ये हाँ तो ये तो हो गया फादर और ये हो गया सन, ये कर लिया। इसने कहा कि पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत का मतलब एक बटा चार हो गया। ये कैसे हुआ ये मैं आपको समझे समझा देता हूँ। पच्चीस प्रतिशत सौ का पच्चीस बटे सौ, तो पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ। इसने क्या बोला कि पुत्र की आयु पिता की आयु का पच्चीस प्रतिशत है। अगर पिता चार है, मतलब पिता अगर सौ है तो पुत्र पच्चीस हो गया, तो काटने पर पिता अगर चार है तो पुत्र एक हो गया। तो इसका मतलब हम इसको कह सकते हैं फोर एक्स प्लस को एक्स। ये कब की है, ये वर्तमान एज है, ये वर्तमान एज है। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व का मतलब हो गया, पाँच वर्ष पूर्व मतलब फोर एक्स माइनस को फाइव, और इसमें भी एक्स माइनस को फाइव आ गया। पिता की दोनों में पाँच वर्ष पूर्व मतलब पाँच पाँच साल घटा देते हैं, तो वर्तमान आयु पिता की फोर एक्स है तो पाँच वर्ष पूर्व मतलब फोर एक्स माइनस फाइव, और सन की अगर एक्स है तो पाँच वर्ष पूर्व एक्स माइनस का फाइव है। अब क्या कह रहा है, इसने कह रहा है, कह रखा है कि देखिए ऊपर देखिए सही तरीके से कि पाँच वर्ष पूर्व पिता और पुत्र की आयु का योग साठ वर्ष, तो पाँच वर्ष पूर्व क्या हो गया अपने पास, अपने पास हो गया फोर एक्स माइनस को फाइव प्लस को एक्स माइनस को फाइव इक्वल टू साठ वर्ष, ये साठ वर्ष लिख लिया। तो टोटल कितना हो गया फाइव एक्स, और ये पाँच पाँच दस हो गया, दस उधर जाएगा तो सत्तर हो गया, तो एक्स बराबर हो गया चौदह पंजू सत्तर। तो अपने पास एक्स आ गया। अब इसने पूछा है कि पिता की वर्तमान आयु कितनी है। वर्तमान अपने पास पिता की, हमारे पास वर्तमान आयु थी, वर्तमान आयु कितनी, फोर एक्स थी पिता की, तो तो फोर गुणा फोर्टीन बराबर हो गया फिफ्टी सिक्स, चौदह चौक छप्पन। तो अपने पास आंसर आया छप्पन। और ऑप्शन में भी दे रखा होगा कहीं, देखिए ऑप्शन में C is the right answer, छप्पन, छप्पन वर्ष है। और अगर हम अगर देखें ऑप्शन के हिसाब से भी देख लें तो एक बार मैं देख लेता हूँ। इसने क्या कहा कि एक बार मैं अगर दूसरे टाइप से बताऊं जिसमें अगर इंटेलिजेंट मतलब जो स्मार्ट बच्चे करते हैं वो किस तरीके से करते हैं, तो एक मिनट ये अपना है, मैं कोई हाँ या मैं इसमें देख लेता हूँ मैं कि ऑप्शन के हिसाब से इसने क्या बोला था कि फाद फादर और सन, अगर सन एक है तो फादर कितना है, फोर्थ है। अब इसने ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन देखो अपने पास क्या क्या था, ऑप्शन था अपने पास अड़तालीस, इक्यावन, छप्पन और इकसठ। मतलब अगर देखें पिता की वर्तमान आयु चार है, मतलब अगर आंसर वर्तमान आयु पूछ रहा है और हमने चार लिया था, मतलब चार का मल्टीपल होगा, चार का मल्टीपल में इक्यावन तो आएगा नहीं, ना तो बी आएगा या ना डी आएगा। अपने पास ऑप्शन है ए अड़तालीस और बी छप्पन है। तो देखिए अगर अड़तालीस लेते हैं हम, पिता की वर्तमान आयु अगर हम अड़तालीस लेते हैं वर्तमान, तो वन बाई फोर्थ पच्चीस परसेंट था सन की, तो सन की हो गई बारह, बारह हो गई। अब इसने क्या बोला है कि पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व का मतलब होता है माइनस का फाइव, और इसमें माइनस का फाइव करते हैं, माइनस का फाइव करते हैं तो इसमें आएगा तैंतालीस, इसमें आएगा सात साल। और पाँच साल पाँच वर्ष पूर्व इनकी आयु का योग साठ होना चाहिए। क्वेश्चन में दे रखा है स्पष्ट कि पाँच वर्ष पूर्व इनकी साठ होना चाहिए, तो इनको जोड़ देते हैं तैंतालीस प्लस को सात इक्वल टू पचास, जबकि अपने कितना चाहिए था इक्वल टू पचास, हमें चाहिए था साठ, मतलब ये तो है नहीं। ऑप्शन के हिसाब से भी देखें तो ऑप्शन के हिसाब से फिर छप्पन ही आएगा, क्योंकि दो को तो हम पहले ही काट चुके हैं। इस प्रकार हम तीसरा क्वेश्चन करते हैं अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हम्म, ये नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, और क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं कि the ratio of the age of a father of that his son is five and two. पिता और पुत्र की आयु का अनुपात पाँच अनुपात दो है। देखते जाइए, हिंदी में भी देख लीजिए साथ साथ। If the product of their age in year is हजार थाउजेंड, तो यदि वर्षों में उनकी आयु का गुणनफल हजार है, then the father age after दस दस ईयर विल बी, दस वर्ष बाद पिता की आयु क्या हो गई। तो चलिए हम क्वेश्चन करते हैं स्टार्ट है अपना। क्वेश्चन को बिल्कुल कोने में रख देते हैं, वापस वही तरीका अपना, और स्टार्ट करते हैं। पिता और पुत्र की आयु का अनुपात हमारे पास वो ये, एक मिनट है, हाँ इसे कर लेते हैं। ये तो है एफ से फादर और एस से हो गया सन, कितना है पाँच अनुपात दो है। उनकी आयु का गुणनफल अगर थाउजेंड है तो मान लेते हैं इसको फाइव एक्स मान लेते हैं, सॉरी इसको तो फाइव एक्स मान, हाँ ये इसको तो फाइव एक्स मान लेते हैं और इसको टू एक्स मान लेते हैं। अगर इनका मल्टीपल बोल रहा है गुणनफल, गुणनफल का मतलब होता है फाइव एक्स गुणा टू एक्स बराबर कितना है हज़ार है, तो पाँच दूनी दस हज़ार था, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, सॉरी ये मैं आपको बता दूं दस यहाँ से नहीं कटेगा, ये हज़ार था अपना और फिर यहाँ से कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर सौ, तो एक्स बराबर आ गया अपना दस, एक्स आ गया दस। तो इसने पूछा है, एक बार क्वेश्चन देख ले, इसने पूछा है कि अपने पास ये मोटा मोटा ये आ गया, हाँ अब बता देता हूँ। इसने पूछा है कि दस वर्ष बाद पिता की आयु, हमने x कितना है दस है, और देख लो एक बार पिता की आयु कितनी है फाइव एक्स है, पिता की फाइव एक्स है, और अपने पास कितनी आई है इसकी, इसकी x बराबर अपने पास आई है दस है। तो चलिए ये मैं इधर थोड़ा लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, ये कलर चेंज कर लिया। तो वर्तमान एज अपने पास x, तो वर्तमान एज कितनी आ गई पिता की, फादर की आ गई फाइव एक्स, मतलब पाँच गुणा दस बराबर पचास। इसने पूछा है, सॉरी ये पचास है, इसने पूछा है कि दस वर्ष बाद, वो दस वर्ष बाद का मतलब प्लस दस और कर देते हैं बराबर साठ वर्ष। तो पिता की आयु कितनी है साठ वर्ष आ गई। तो ऑप्शन अपना B will be right answer. बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, सॉरी एक मिनट, हाँ ये फोर्थ क्वेश्चन, चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं हम। और इससे पहले मैं आपको, आपको बताना चाहूँगा कि सारे टाइप इम्पोर्टेंट हैं, तो एकदम फोकस होकर देखिए और वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से भी निकाले, फिर अपना आंसर मेरे आंसर से मैच करें। तो इसमें क्या होगा कि आपको फ़ायदा मिलेगा कि आपको अपनी एफिशिएंसी जांच करने का मौका मिल जाएगा कि हमें ये टॉपिक कितना आता है। तो चलिए हम फोर्थ क्वेश्चन को करते हैं।
कि the ratio of age of two students is three अनुपात टू, दो छात्रों की आयु का अनुपात तीन और दो है। One is older to the other by five year, पहला दूसरे से पाँच वर्ष बड़ा है। Then what is the age of younger student, तो छोटे छात्र की आयु क्या है। तो हम ले लेते हैं, मान लेते हैं कि ए और अनुपात बी, सॉरी एक मिनट, हाँ ए और बी कोई दो स्टूडेंट हैं, दो छात्र जिनकी अनुपात आयु का अनुपात है, सॉरी एक मिनट, हाँ जिनकी आयु का अनुपात है तीन अनुपात दो। क्या करा है कि पहला दूसरे से पाँच वर्ष बड़ा है, लेकिन हम देखते हैं कि तीन से दो या दो से तीन, दो से तीन, तो पहला कितना बड़ा है, एक पॉइंट बड़ा है, दो से तीन में एक पॉइंट, एक पॉइंट बड़ा है। अगला कह रहा है कि नहीं पाँच वर्ष बड़ा है, मतलब एक पॉइंट कितना आ गया, पाँच वर्ष का आ गया। तब कह रहा है कि छोटे की आयु, छोटे की आयु कितनी है, दो है, तो दो गुणा पाँच इक्वल टू कितना आ गया, दस वर्ष आ गया। सिंपल है, दस वर्ष। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि B is the right answer, दस, दस वर्ष। या हम इसका एक और तरीका बता दूं मैं आपको, एक और तरीका देखिए आप सही तरीके से तो और भी समझ में आ जाएगा। इसका दूसरा तरीका कि मान लेते हैं बड़ा ए है और छोटा बी है, तीन अनुपात दो में है ये, सॉरी तीन अनु तीन अनुपात दो में है ये, तो इसको थ्री एक्स मान सकते हैं, इसको टू एक्स मान सकते हैं। इसने कहा है कि दोनों का जो अंतर है पाँच वर्ष पूर्व, तो दोनों का अंतर कितना आ गया, दोनों का अंतर एक्स है, कितना है पाँच है, पाँच वर्ष पूर्व। तब छोटे की आयु, छोटे की आयु कितनी है, दो है, टू एक्स है छोटे की वर्तमान आयु टू एक्स, तो दो गुणा पाँच बराबर वही दस। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसमें भी अपने दस वर्ष ही आया था। इस प्रकार हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये थोड़ा सा टाइप में बड़ा है, वैसे क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं। इसमें क्या है, the ratio between Sumit and Prakash age at present is two अनुपात थ्री। तो सुमित और प्रकाश की वर्तमान आयु का अनुपात दो और तीन है।
Sumit is six year younger than the Prakash. Sumit Prakash से छः वर्ष छोटा है। The ratio of Sumit age to Prakash age after six year will be, तो सुमित व प्रकाश की आयु का अनुपात छः वर्ष बाद क्या होगा, ये अपने पास क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। इसको थोड़ा सा और भी छोटा कर लेते हैं और साइड में रख लेते हैं। हाँ, तो कलर चेंज कर लेता हूँ अपने पास। हाँ, ये आ गया। तो मान लेते हैं ये सुमित है, सुमित, और ये है प्रकाश, प्रकाश। इन दोनों की आयु का अनुपात है थ्री अनुपात तीन। ये कितना है, वर्तमान की है, ये ये है वर्तमान की एज, इनकी वर्तमान की एज। इसने क्या कि छः वर्ष छोटा है, कौन, सुमित प्रकाश से छः वर्ष छोटा है। अब हम देखते हैं कि सुमित प्रकाश से एक पॉइंट छोटा है। क्वेश्चन बोल रहा है नहीं, ये तो छः वर्ष छोटा है। अगर एक पॉइंट छः वर्ष का है तो इसने पूछा है कि वर्तमान का कितना होगा। तो वर्तमान में हम देखते हैं अपने इसमें देखते हैं कि वर्तमान में दो तीन है, तो दो गुणा तीन, दो गुणा छः और तीन गुणा छः वर्तमान की एज, मतलब ये हो गई बारह और ये हो गई अट्ठारह, सेम है। तो छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद का मतलब हो गया, इसने पूछा है कि तो सुमित और प्र-, प्रकाश की आयु का छः वर्ष बाद क्या होगा। छः वर्ष बाद का मतलब होता है इसमें प्लस सिक्स कर देते हैं, इसमें प्लस, इसमें प्लस सिक्स कर, प्लस सिक्स कर देते हैं, तो बारह और छः अट्ठारह हो गया और अट्ठारह और छः चौबीस हो गया। तो इनको काटते हैं तो छत्तीस अट्ठारह और छः चौका चौबीस, तो वही तीन अनुपात चार में इनका आंसर आया। तो तीन अनुपात चार के रूप में अपना कौन सा है answer is D is the right answer, तीन अनुपात चार के रूप में। तो ये बिल्कुल सिंपल था। इसने क्या बोला कि सुमित और प्रकाश की वर्तमान आयु दो अनुपात तीन थी। इसने बोला था सुमित की जो सुमित प्रकाश से छः वर्ष छोटा है, तो ये अपना सुमित था और ये प्रकाश था। इनका अगर अंतर देखा हमने तो एक वर्ष एक पॉइंट आया कि, और लेकिन क्वेश्चन कह रहा है छः, तो ये वर्तमान में दो है। इसको अगर एक्स ही मान सकते हैं, टू एक्स थ्री एक्स, हमने एक्स नहीं माना, हमने डायरेक्ट किया, तो इसको छः से गुणा कर देते हैं और इसको तीन से, तो ये वर्तमान एज आ गई छः दूनी बारह छत्तीस अट्ठारह। इसने क्या बोला कि छः वर्ष बाद इनकी आयु का योग कितना होगा, तो बारह इसमें तो सुमित की में भी जोड़ देते हैं, प्रकाश की में भी छः छः साल जोड़ देते हैं, तो इसमें आ गए बारह और छः अट्ठारह और अट्ठारह और छः चौबीस, इनको काटते हैं छः से तीन अनुपात चार, ये अपना आंसर आ जाता है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने पे।
ये अपना क्वेश्चन है, बिल्कुल ये अपना क्वेश्चन आ गया। इसमें क्या बोला कि the present age A and B are in the ratio of four and five. A और बी की वर्तमान आयु, अब इसमें क्या है कि चार अनुपात पाँच है ना, तो ये गलत है, इसमें वही आ गया फोर अनुपात फाइव आ गया इंग्लिश के हिसाब से अनुपात में। And after year they will be in the ratio five and six, और पाँच वर्ष बाद वे पाँच और छः में के अनुपात में होंगे। The present age of age, तो एक ही वर्तमान आयु क्या हो गई, तो हम पहले देखते हैं तरीके से, देखिए आप, ये ए है और ये है, सॉरी ये ए है और एक मिनट ये बी है। अब इसमें क्या बोला कि वर्तमान, वर्तमान इज फोर अनुपात फाइव और पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात है पाँच अनुपात छः, पाँच अनुपात छः, ये हो गया। इसका मतलब क्या करें, पाँच वर्ष बाद पाँच अनुपात छः मतलब दोनों में एक साथ वृद्धि हुई है। तो देखते हैं चार से पाँच में आ गया एक पॉइंट की वृद्धि और पाँच से छः में एक पॉइंट की वृद्धि, लेकिन वर्तमान से पाँच वर्ष बाद इसमें कितने की वृद्धि हुई है, इसमें पाँच वर्ष की वृद्धि हुई है। तो हम देखते हैं इधर अपने कि एक पॉइंट, ये कह, ये क्वेश्चन कह रहा है एक पॉइंट की वृद्धि हुई है, लेकिन वर्तमान से पाँच वर्ष बाद में पाँच की वृद्धि हुई है, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई अपने पाँच वर्ष की आ गई। क्वेश्चन क्या पूछा है, एक ही वर्तमान आयु, एक ही वर्तमान आयु कितनी है, चार है, एक पॉइंट की वैल्यू पाँच है, तो कितनी हो गई, बीस वर्ष हो गई। दैट इज आंसर. तो अपना ऑप्शन बीस वर्ष B is the right answer. मैं दोबारा बताना चाहूँगा इसमें क्या हुआ है कि इसने बोला ए और बी की वर्तमान आयु चार अनुपात पाँच है और पाँच वर्ष बाद पाँच अनुपात छः है। हमने दोनों अनुपातों का जो अपना रेशियो दे रखा है उनका डिफरेंस देखा, तो हमने देखा कि चार से पाँच में अपने चार से पाँच में एक की वृद्धि हुई है और पाँच से छः में एक पॉइंट की वृद्धि हुई है। लेकिन वर्तमान से पाँच वर्ष की देखें ना, तो वर्तमान से पाँच वर्ष के अपने पास पाँच वर्ष की वृद्धि हुई है, लेकिन हमें रेशियो का डिफरेंस दे रखा है एक वर्ष, तो एक वर्ष एक पॉइंट की वैल्यू पाँच वर्ष है, तो वर्तमान की चार गुणा पाँच बीस वर्ष है। लेकिन अगर इसका दूसरा तरीका देखिए जो हमें नहीं करना है, क्योंकि अपन जो जिनको एग्जाम फोड़ना है वो यही तरीका अपनाते हैं, जिनको एग्जाम फोड़ना है वो यही तरीका अपनाते हैं। लेकिन अगर फिर भी आपको नहीं समझना है तो बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं समझाना चाहूँगा इस दूसरे टाइप से।
हम्म, दूसरे टाइप से मैं ये समझाना चाहूँगा आप सभी को, ये, ये, ये ले लेता हूँ मैं। तो क्या बोला कि ए और बी की वर्तमान आयु चार और पाँच है, इसको एक्स कर सकते हैं और इसको एक्स करते हैं। अब वर्तमान आयु का अनुपात ये है, पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद का मतलब इसमें हम प्लस फाइव जोड़ देते हैं और इसमें प्लस फाइव जोड़ देते हैं। पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात हो जाता है फाइव पॉइंट सिक्स। समझ में आ गया? मैं दोबारा समझाना चाहूँगा कि अपने पास दे रखा है ए और बी का वर्तमान आयु होती है चार एक्स, चार अन पाँच अनुपात है, तो एक्स एक्स कर सकते हैं, चार एक्स पाँच, पाँच वर्ष बाद का मतलब होता है प्लस पाँच दोनों में जोड़ दिया, पाँच वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात हो जाता है पाँच अनुपात छः। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो देखते हैं छः चौका चौबीस एक्स प्लस छः पंजू तीस बराबर हो गया पच्चीस एक्स प्लस को पच्चीस, तो चौबीस और पच्चीस एक्स बराबर इधर एक्स बच्यो और पच्चीस और तीस इधर बच्यो पाँच, तो एक्स बराबर कितना आयो पाँच आ गया। अब वर्तमान एज कितनी है? वर्तमान एज अपने पास पता है एक की वर्तमान एज है फोर एक्स, तो वही फोर गुना फाइव इक्वल टू बीस वर्ष, तो वही सेम आंसर आया अपना बीस वर्ष ही आया। तो और इस तरीके से भी हमने बीस वर्ष, लेकिन जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं तो वो ये तरीका करते हैं, तो अब यही तरीका हमें करना है। तो नेक्स्ट चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेवंथ क्वेश्चन है अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसको अच्छी तरीके से पढ़ना है इस क्वेश्चन को। टेन ईयर अगो, दस साल पहले ए और बी का the ratio of A and B was three अनुपात टू, मतलब दस वर्ष पहले ए और बी का अनुपात, आयु का अनुपात तीन अनुपात दो था, तीन अनुपात दो था। And after ten year their age ratio will become point four three, point four का मतलब आ गया फोर अनुपात थ्री, सॉरी पॉइंट फोर का कुछ नहीं है, ये फोर अनुपात थ्री है। तो दस वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात हो गया four point three. Find the sum of their present है, तो उनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करें। तो हमें क्वेश्चन दे रखा है और हम क्वेश्चंस को वो छोटा करते हैं, इधर साइड में कर लेते हैं, ये अपने दिख भी जाए थोड़ा बहुत। और हम स्टार्ट करते हैं कि ए और बी की दस वर्ष पहले, बिफोर टेन ईयर, ये अपना ए है और ये अपना बी है। दस वर्ष पहले इनका अनुपात तीन अनुपात दो था, एंड आफ्टर दस वर्ष बाद दस ईयर्स बाद इनकी वर्तमान आयु का योग हो गया फोर अनुपात थ्री। मैं दोबारा बताना चाहूँगा, इसको सही से देखना। ए और बी का हमें दस वर्ष बी ई मतलब होता है बिफोर, दस वर्ष पहले इनके तीन अनुपात दो था और आफ्टर ए एफ का मतलब होता है आफ्टर, आफ्टर दस साल बाद इनकी आयु का अनुपात हो गया फोर अनुपात थ्री हो गया। अब इसमें देखते हैं कि रेशियो का डिफरेंस सेम है क्या, देखते हैं फोर से थ्री से फोर जाने में एक की अनुपात, दो से तीन में एक की वृद्धि हुई, लेकिन ये कह रहा है कि दस साल पहले और दस साल बाद मतलब अंतर कितना होया, बीस वर्ष का, बीस वर्ष का होया। नहीं समझ में आया तो मैं अभी आपको समझे समझा देता हूँ, एक मिनट, कोई दूसरा पेज खोल के, हाँ ये कोई पेज है अपने पास, ये पेज खुल गया। अब मैं आपको समझाना चाहूँगा कै, कैसे वो बता रहा है कि मान लेते हैं अब दो हज़ार तेईस चल रही है अपने पास, फिलहाल दो हज़ार तेईस चल रही है। दस वर्ष पहले का मतलब होता है दो हज़ार तेरह था, और दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद का मतलब हो जाएगा दो हज़ार तैंतीस। इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, अगर दो हज़ार तेरह से तैंतीस तो ये बीस साल का हो गया, बीस ईयर्स का हो गया, ये सिंपल है। अब वर्तमान में दो हज़ार तेईस चल रहा है अपना, दस वर्ष पहले दो हज़ार तेरह था और दस वर्ष बाद प्लस और ये माइनस कर देता हूँ, प्लस का मतलब दस वर्ष बाद हो गए दो हज़ार तैंतीस। दस वर्ष पहले और दस वर्ष बाद इनका जो अंतर आ गया वो बीस साल आ गया, ऐसे बीस साल आया था। और चलिए फिर क्वेश्चन में चलते हैं। तो अपने पास आया था कि एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई, अपने एक पॉइंट की वैल्यू आ गई थी बीस वर्ष, ये याद रखना है। एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई, या मतलब रेशियो का डिफरेंस था बीस वर्ष आ गया। एक पॉइंट पी का मतलब पॉइंट कह सकते हैं या फिर रेशियो का डिफरेंस कह सकते हैं, बीस वर्ष आ गया। क्वेश्चन क्या पूछा है, उनकी वर्तमान आयु का योग। वर्तमान आयु का मतलब कोई बी फोर कर लेते हैं या आफ्टर उठा लेते हैं, हम बी फोर से करते हैं, बी फोर से करते हैं, बी ई का मतलब हो गया बी फोर से, बी फोर से करते हैं। थ्री गुणा ट्वेंटी और टू गुणा ट्वेंटी, थ्री गुणा ट्वेंटी होगा सिक्सटी और टू गुणा ट्वेंटी का मतलब फोर्टी, सिंपल है। और क्या पूछा है, उनकी वर्तमान आयु हमने दस वर्ष पहले लिया था, तो दस वर्तमान का मतलब अगर दस साल पहले और वर्तमान का मतलब दस प्लस और जुड़ जाएगा, तो इसका प्लस दस हो गया। सॉरी एक मिनट, दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद मतलब वर्तमान में कितना हो गया सत्तर, इसका भी दस वर्ष लेते हैं, ये कितना हो गया पचास हो गया। तो टोटल योग कितना था, वर्तमान योग कितना हो गया सत्तर प्लस का पचास मतलब हो गया वन ट्वेंटी, एक सौ बीस। और अपने ऑप्शन में दे रखा होगा एक सौ बीस, देखते हैं B is the right answer, एक सौ बीस अपना ये आंसर आ गया। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि एक सौ बीस आ गया था। दोबारा समझा देता हूँ मैं, सही से सुनना, ये थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा घुमाने वाला तो नहीं है लेकिन थोड़ा सा और, और क्वेश्चन से अलग टाइप का है। इसने बोला है क्वेश्चंस को सही तरीके से देखिए, एक मिनट, हम्म, इसने हिंदी में देख लेते हैं एक बार कि दस वर्ष पहले, देखते हुए जाइए साथ साथ, दस वर्ष पहले और बी का अनुपात तीन अनुपात दो था, हमने लिख दिया, और दस वर्ष बाद आयु का अनुपात फोर अनुपात थ्री है, आफ्टर का मतलब ये हमने दस वर्ष बाद लिख दिया फोर अनुपात थ्री, लेकिन रेशियो का डिफरेंस था अपने पास एक पॉइंट का, और इसमें कह रहा है बिफोर चैप्टर में दस भी अंतर आ गया। वो कैसे समझाया था, वो ये समझाया था कि दो हज़ार तेईस अब चल रहा है फिलहाल, दस वर्ष पहले मतलब दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेरह और दस वर्ष बाद दो हज़ार तैंतीस है, और अगर दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो बीस वर्ष आ गया, तेरह से तैंतीस तक बीस वर्ष आ गया। तो इसी प्रकार से हमने इस क्वेश्चन को किया था कि रेशियो का डिफरेंस बीस वर्ष आ गया। हमने इसने क्वेश्चन पूछा है कि उनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करें, हमसे बिफोर से कर लेते हैं चाहे आफ्टर से, हमने बिफोर से किया, बिफोर में मतलब तीन अनुपात दो था, तो अगर इसको थ्री एक्स टू एक्स भी लिख सकते हैं, लेकिन हमने वैसे ही अनुपात से क्वेश्चन किया, थ्री एक्स और टू एक्स मान लेते हैं। एक्स की वैल्यू या पी की एक पॉइंट की वैल्यू बीस वर्ष है, थ्री गुणा ट्वेंटी इक्वल टू सिक्सटी और टू गुणा, ये थोड़ा क्वेश्चन इधर है, हाँ टू, ये इधर देखो टू गुणा ट्वेंटी इज फोर्टी, दस वर्ष बाद पूछा है तो दस वर्ष प्लस दस कर देते हैं दोनों में और इनका योग करते हैं तो सत्तर प्लस पचास इक्वल टू एक सौ बीस आ गया। इस प्रकार से अपना एक सौ बीस आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं और हाँ क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, the ratio of the age of a father and son his son ten years, मतलब एक पिता तथा पुत्र की दस वर्ष बाद, हेंस will be five अनुपात थ्री, मतलब दस साल बाद पिता और पुत्र की आयु का अनुपात है वो पाँच अनुपात थ्री है होगा। एंड इट वाज, जबकि दस वर्ष पूर्व, it while ten year ago it was three अनुपात है, जबकि दस साल पूर्व इनकी आयु का अनुपात था थ्री अनुपात one. The ratio of the age of the son to that of the father today is, मतलब पिता तथा पुत-, पिता तथा पुत्र या पुत्र तथा पिता की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है। तो इसने पूछा है पुत्र तथा पिता की वर्तमान आयु का अनुपात क्या है। तो चलिए हम क्वेश्चंस को करते हैं। तो इसमें क्या बोला है कि मोटा-मोटा हम देख लेते हैं एक बार, ये छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा क्वेश्चन को और हब करते हैं। इसने बोला है कि ये फादर है और ये सन है, देख लिया। दस वर्ष पहले, दस वर्ष बाद, बाद को मैं प्लस टेन लिख देता हूँ। दस वर्ष बाद का इनका अनुपात था फाइव अनुपात थ्री, और दस वर्ष पूर्व माइनस का दस लिख देता हूँ मैं, तब इनका अनुपात था थ्री अनुपात वन। समझ में आ गया? तो वही डिफरेंस कितना है, रेशियो डिफरेंस, रेशियो डिफरेंस आया अपने पास पाँच से तीन में दो का है और तीन से एक में कितना है, दो का है, दो पॉइंट का है। और ये कह रहा है दस वर्ष बाद और दस वर्ष पूर्व इनका डिफरेंस कितना है, जो पिछले क्वेश्चन में बताया था वही बीस वर्ष आ गया। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं कि टू पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई, बीस वर्ष, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई, दस वर्ष आ गई। एक पिता तथा पुत्र, पुत्र तथा पिता की वर्तमान आयु, हम वो किसी, किसी से चाहे दस वर्ष बाद दस वर्ष पहले किसी से भी ले लेते हैं। हम वो दस, इस बार पिछली बार हमने पिछले क्वेश्चन में दस वर्ष पूर्व के लिया था, इस बार दस वर्ष पश्चात की लेते हैं। तो दस वर्ष बाद का मतलब पाँच अनुपात तीन था, तो मतलब फाइव गुणा टेन और थ्री गुणा टेन, तो कितना हो गया फिफ्टी और थर्टी। दस वर्ष बाद के लिए दस वर्ष पूर्व कितना हो गया, दस वर्ष पूर्व हो गया, सॉरी एक मिनट मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, हाँ हाँ अब करते हैं। दस वर्ष पूर्व का मतलब हो गया माइनस का दस, कितना हो गया चालीस, और इसका भी माइनस का दस कर लेते हैं बीस। ये अपना आ गया वर्तमान का चालीस और बीस। इसने क्या बोला है, दोनों का डिफरेंस निकाल देते हैं, डिफरेंस निकालते हैं, बीस दूनी चालीस, तो दो अनुपात एक, सॉरी दो अनुपात एक, ये अपना था, आंसर नहीं आया। ये एज कितने आया था, फादर और सन की आई थी दो अनुपात एक, तो अपने फादर और सन की थी दो अनुपात एक। क्वेश्चन पूछा है सन और फादर की वर्तमान आयु, तो इसको उल्टा कर देते हैं, ये वन वन अनुपात टू हो जाएगा। तो अपने ऑप्शन देखते हैं, वन अनुपात two is the A is the right answer.
Is the right answer हो गया, क्योंकि अपने था फादर और सन लिया था हमने, तो फादर और सन अनुपात दो अनुपात एक है, जबकि क्वेश्चन उल्टा पूछा है सन और फादर की, तो वन अनुपात टू आ गया। दोबारा देखना क्वेश्चन क्या कर रहा है, मैं सही से तरीके से बता देता हूँ। सेम पिछला वाला है, इसने बोला है कि दस वर्ष बाद, दस वर्ष बाद पाँच अनुपात तीन है फादर और सन की, दस वर्ष पूर्व था थ्री अनुपात वन। हमने रेशियो का डिफरेंस लिया, पाँच से तीन में दो का है, तीन से एक में दो पॉइंट का है, जबकि दस प्लस दस से माइनस दस में डिफरेंस कितने का है, बीस का है। तो दो पॉइंट की वैल्यू हमने बीस दी, एक पॉइंट की वैल्यू दस ले ली। अब हमारे पास वर्तमान पूछा है, वर्तमान का कोई आंकड़ा हमारे पास है नहीं, अपने पास आंकड़ा था दस वर्ष पहले का या दस वर्ष बाद का था, हमने दस वर्ष बाद का उठा लिया, तो दस वर्ष बाद का अपने पास था पाँच और तीन था, दस वर्ष बाद पाँच और तीन था, तो अपने पास एक पॉइंट की वैल्यू दस है, तो पाँच साल के लिए पाँच और तीन था, तो पाँच गुणा दस, तीन गुणा दस, पचास और तीस था। अपने पास पूछा है दस वर्ष बाद का है, पूछा है दस वर्तमान का, वर्तमान का मतलब दस वर्ष बाद का दे रखा है पचास तीन, तो वर्तमान का माइनस को दस कर देते हैं, दोनों में माइनस दस करें तो पचास का चालीस हो गया, तीस का बीस हो गया, बीस दूनी चालीस हो गया, दो अनुपात एक, दो अनुपात एक आया था फादर और सन का रेशियो। आंसर पूछा है हमें सन और फादर का, तो सन और फादर का आ गया वन अनुपात टू आ गया। इस प्रकार से हम ये क्वेश्चन करते हैं, किया है। लेकिन अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा मैं आपको बता दूं, जो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है ये थोड़ा सा अलग है, और वो कैसे है वो क्वेश्चन को हम देखते हैं पहले, फिर बता दूंगा। The two parents age of two brothers is one अनुपात टू, सॉरी पेरेंट्स नहीं ये प्रेजेंट है। The two present age of two brothers is one अनुपात two and five year back the ratio was one अनुपात थ्री। तो दो भाइयों का अनुपात वर्तमान में एक अनुपात दो है और पाँच साल पहले उनकी आयु का अनुपात था वन अनुपात थ्री था। What will be the ratio of their age after five year, तो उनकी पाँच साल बाद उनकी आयु का अनुपात ज्ञात करें। तो हम देखते हैं क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर ले, हिंदी हिंदी में कर लेते हैं हम, और ये स्टार्ट करते हैं। दो भाइयों का अनुपात हम ले लेते हैं भाई ए तथा बी, ए और बी कोई थे, सॉरी थोड़ा इधर लेते हैं, ए और बी ये कोई भाई थे, ये थे वर्तमान, वर्तमान में उनकी आयु का अनुपात था वन अनुपात टू, और पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व का मतलब होता है माइनस का पाँच कर लेता हूँ मैं, माइनस का पाँच का मतलब पाँच वर्ष पहले प्लस पाँच का मतलब पाँच वर्ष बाद, तो पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात था वन अनुपात थ्री। अब देखते हैं इस क्वेश्चन में और क्वेश्चन से अलग क्या बात है। तो चलिए, एक से एक गया तो जीरो आया और दो से तीन आया एक, मतलब और क्वेश्चन में क्या था, पाँच से तीन गया दो और तीन से एक गया दो, मतलब दोनों रेशियो का जो डिफरेंस था वो सेम था अपने पास, एक यूनिफॉर्म था, इनका जो डिफरेंस था यूनिफॉर्म था, दोनों का दो दो था। लेकिन इसमें यूनिफॉर्म नहीं है, इसमें एक से एक जीरो है और दो से तीन में एक है, मतलब यूनिफॉर्म नहीं है। यूनिफॉर्म नहीं है, जब रेशियो का डिफरेंस यूनिफॉर्म नहीं है तो हमें यूनिफॉर्म बनाना पड़ेगा क्वेश्चंस को हल करने से पहले। और कैसे बनाना पड़ेगा, जो रेशियो का डिफरेंस से उनका मल्टीपल करते हैं, जो रेशियो का डिफरेंस आएगा उनको आपस में मल्टीपल करते हैं। तो देखते हैं कैसे है, हम आपको क्वेश्चंस में देखते हैं। चलिए ये हाँ, एक और अनुपात दो का डिफरेंस कितना है, एक से दो में कितना डिफरेंस है, एक का। तो इधर देखिए सही तरीके से ग्रीन कलर में एक और दो से एक अंतर है तो ये नीचे वाले से गुणा होगा, और एक और तीन में अंतर कितने का, दो का, ये ऊपर वाले से गुणा होगा, और नया रेशियो आएगा ये, सॉरी हाँ नया रेशियो आएगा ये, और क्या आ गया, दो गुणा एक दो और दो दूनी चार, दो दूनी चार, और एक गुणा तीन, एक गुणा एक तीन और तीन गुणा एक आ गया तीन। अब देखते हैं इनका डिफरेंस सेम आता है क्या, ये ए का और बी का नया रेशियो है और इनका डिफरेंस दो से एक में एक और चार से एक में एक। अब यूनिफॉर्म आ गया। दोबारा देख लेते हैं कैसे किया मैंने। हमारे पास ए और बी दो भाई हैं, वर्तमान है एक अनुपात दो है और पाँच वर्ष पूर्व माइनस पाँच एक अनुपात तीन। हमने दो का एक से एक में जीरो और दो से तीन में हमने देखा एक है। यूनिफॉर्म नहीं है। यूनिफॉर्म बनाने के लिए हमने जो अपने पास जो रेशियो दे रखा है, एक मिनट और कोई ये ये कलर ले लेता हूँ मैं। अपने पास ये दे रखा है जो एक अनुपात दो, इनका डिफरेंस कितना है, एक और दो में डिफरेंस एक का है। इनको गुणा करते हैं इससे नीचे वाले से, और एक और तीन में डिफरेंस है दो का, इसको ऊपर वाले से गुणा करते हैं, ऊपर वाले से गुणा करते हैं। नया रेशियो अपने पास ये आया दो गुणा एक दो और दो दूनी चार। नीचे वाले में देखें एक गुणा तीन एक और तीन गुणा एक तीन। अब अपना ये हो गया ख़त्म, पुराना वाला हो गया बिल्कुल ख़त्म हो गया, पुराने वाले की अब ज़रूरत नहीं है। अपने पास नया रेशियो आ गया दो चार एक तीन, दोनों का डिफरेंस कितना है एक एक है। जबकि ये क्या कह रहा है, वर्तमान से पाँच वर्ष के लिए ये कह रहा है पाँच वर्ष, और जबकि ये कह रहा है एक। समझ में आ गया? तो इनको करते हैं थोड़ा सा, सॉरी एक मिनट, छोटा, और क्वेश्चन करते हैं। अब ये पाँच वर्ष बोल रहा है और ये बोल रहा है नहीं एक का है, तो एक पॉइंट की एक पॉइंट की वैल्यू आ गई पाँच वर्ष, पाँच वर्ष आ गई। अब मैं पूछा है कि पाँच साल बाद उनकी आयु का अनुपात है। पाँच साल बाद का मतलब हो गया वर्तमान अपने पास दो और चार है, तो वर्तमान के कर लेते हैं दो गुणा पाँच और चार गुणा पाँच, दो गुणा पाँच दस और चार गुणा पाँच बीस आ गया। पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद का मतलब होता है इनमें वही प्लस का पाँच कर देते हैं, इसमें प्लस का पाँच कर देते हैं, पंद्रह और पच्चीस काट देते हैं, पाँच तीन पंद्रह और पचम पच्चीस, तीन अनुपात five is the right answer, five अनुपात थ्री। और ये क्या है इस ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन अपना सी है, थ्री अनुपात फाइव, सॉरी थ्री अनुपात फाइव, थ्री Ratio फाइव बोल सकते हैं, तो तीन अनुपात पाँच था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार वापस से देखिएगा मैंने कैसे बताया है और आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। अपना ये नेक्स्ट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है ये, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या कहता है, ratio of the age of Geeta and her mother is one अनुपात फाइव, वन Ratio फाइव है। गीता उसकी माँ की आय का अनुपात है वन अनुपात फाइव, आयु द एज, आयु को नहीं आयु है ये, आयु का अनुपात है। After seven year the ratio become three अनुपात थ्री Ratio एट है, वह अनुपात बदलकर तीन अनुपात आठ हो जाता है कब, सात साल बाद। What the present age of Geeta and her mother, तब उसकी माँ की वर्तमान आयु क्या होगी। कैसे करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। हम हिंदी का ले लेते हैं, ऊपर रख लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। अपने पास कोई हम्म क्या कहता है, ये अपने पास कोई गीता है और ये उसकी माँ है। गीता और उसकी माँ की आय, ये जो आय का नाम आ गया एक अनुपात फाइव है। सात साल बाद प्लस सेवन ईयर क्या आ गया, यह अनुपात बदलकर थ्री अनुपात एट हो जाता है।
वो डिफरेंस देखते हैं, एक से तीन में दो का है और पाँच से तीन में कितना है, पाँच से आठ में कितना है, तीन का है। यूनिफॉर्म नहीं है, यूनिफॉर्म बनाने के लिए वही पिछले क्वेश्चन में जिसको समझ में नहीं आया था वो देख लेते हैं। एक से पाँच में चार का है, इसको चार से मल्टीप्लाई करते हैं। तीन से आठ में पाँच का है, इसको पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं। नया रेशियो अपने पास ये आएगा, ये तो जी से गीता और एम से माँ कर लेते हैं हम, तो पाँच एकम पाँच और पचम पच्चीस, नीचे वाले करते हैं चार तीन बारह और आठ चौक बत्तीस है। कितने का आया, सात साल का अंतर। और इधर देखिए ये है वर्तमान अपनी, एक मिनट एक पेन भी चल जाता है दूसरा, ये है वर्तमान, वर्तमान से इधर देखिए वर्तमान से सात साल का मतलब सात साल का अंतर है, और अपना कह रहा है सात साल का अंतर सात पॉइंट है। रेशियो में भी अपना ये सात का ही आया था और वैसे भी वर्तमान से सात साल का आया है, तो हम कह सकते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और हाँ इसमें कह लेते हैं कि सात पॉइंट की वैल्यू कितनी है, सात साल है, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी है, एक है, एक ईयर है। इसी प्रकार अब एक की एक है तो वर्तमान में कितनी है, पाँच पच्चीस, तो पाँच गुणा नया कितना है, पाँच गुणा एक और पच्चीस गुणा एक, मतलब पाँच और पच्चीस है, ये है पाँच और ये है पच्चीस है, तो वो गीता की पाँच है और माँ की पच्चीस ईयर्स है। तो ऑप्शन देखते हैं कौन सा अपना है, option A is the right answer, पाँच और पच्चीस। जिसको नहीं समझ में आए एक बार वापस दिखा देता हूँ मैं। और इसने बोला गीता और माँ की वर्तमान आयु है एक अनुपात पाँच है और सात वर्ष बाद प्लस सात वर्ष बाद तीन अनुपात आठ हो जाती है, ये तीन अनुपात आठ हो जाती है। तो गीता व उसकी माँ की वर्तमान आयु कितनी होगी, हमने देखा एक से तीन में दो का है और पाँच से आठ में तीन का है, तो यूनिफॉर्म नहीं है, एक से तीन में दो का है और पाँच से आठ में तीन का है, दो और तीन यूनिफॉर्म नहीं। यूनिफॉर्म बनाने के लिए हम जो रेशियो का डिफरेंस है उसको मल्टीप्लाई करते हैं एक दूसरे से। एक से पाँच में डिफरेंस कितना है, चार का है तो नीचे वाले से गुणा कर देते हैं, तीन से आठ में पाँच का है तो ऊपर वाले से गुणा कर देते हैं। नया रेशियो आ गया अपने पास पाँच गुणा एक पाँच और पाँच गुणा पाँच पच्चीस, नीचे चार गुणा तीन बारह और आठ गुणा चार बत्तीस है। तो पाँच से बारह कितने का वृद्धि हुई, सात साल की, और पच्चीस से बत्तीस में सात साल की वृद्धि हुई। लेकिन वर्तमान से सात साल में ये क्या कह रहा है, सात साल की वृद्धि हुई है, ये भी बोल रहा है सात साल की और अपने ये भी सात साल के लिए बोल रहा है, तो सात पॉइंट की वैल्यू सात है, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी है, एक पॉइंट की वैल्यू है एक साल। वर्तमान की कितनी है, नया है पाँच, नया रेशियो कितना है पाँच पच्चीस है, तो पाँच और पच्चीस है, तो ये पाँच और पच्चीस है, ये अपना आ गया आंसर। लेकिन जो स्मार्ट बच्चे हैं ना वो ऐसे नहीं करेंगे, वो कैसे करते हैं मैं उसके लिए तरीका बताता हूँ। थोड़ा सा देखिए, इसमें क्वेश्चंस में छिपा है इसका आंसर, तो वो कैसे है वो मैं बता देता हूँ। देखिए मेरे साथ आप, ये हाँ ग्रीन कलर ले लिया, सॉरी ग्रीन तो ऑलरेडी है ही, हम ले लेते हैं ये। अब इसने क्या बोला है कि गीता उसकी माँ की आयु का अनुपात एक अनुपात पाँच है, वर्तमान में एक अनुपात पाँच है, मतलब वर्तमान आयु पूछ रहा है, तो वर्तमान अगर अनुपात एक अनुपात पाँच है तो आयु भी एक अनुपात पाँच के मल्टीपल में ही होगी। देख लो छः गुणा छत्तीस करते हैं, ये अपने पास छः है और ये छत्तीस है, तो छः गुणा छत्तीस में छः एकम छः, छः चंगा छत्तीस, एक अनुपात छः है। सात गुणा सात और गुणा उनचास में एक अनुपात सात आ गया, आठ और चौंसठ में एक आठ आ गया। हमें आंसर चाहिए एक और पाँच, तो ऑप्शन में क्या है एक पाँच और पच्चीस में पाँच एक पाँच पचम पच्चीस, ऑप्शन के हिसाब से भी ये पाँच ईयर्स और पच्चीस ईयर्स ही आ रहा है। तो इस प्रकार से हम ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और एक अपना आखिरी क्वेश्चन बचा हुआ है उसको भी देख लेते हैं, वो भी अच्छा क्वेश्चन है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं करूँ उससे पहले एक बार एक बार आप वीडियो को पॉज करके आप खुद के हिसाब से भी ज़रूर देखें। तो चलिए क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखिए रात के बारह बज रहे हैं, लेकिन गली के कुत्ते अभी भी भौंक रहे हैं, मतलब इनको भी नींद नहीं आई तो हम कैसे सो सकते हैं। तो ये अपना ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो 10 ईयर्स अगो, 10 साल पहले ratio of age of A and B was three Anu three ratio one. दस वर्ष पूर्व ए और बी की आयु का अनुपात है तीन अनुपात एक है। And after ten year the ratio of their age will become दो अनुपात एक, मतलब दस वर्ष बाद उनकी अगर आयु का अनुपात है ना वो दो अनुपात एक होगा। Find the sum of their present age, तो उनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करना है। वही जैसे पहले क्वेश्चन किया करते थे वो ही है, सेम, कोई नया क्वेश्चन नहीं है। स्टार्ट करते हैं। दस वर्ष पूर्व अपने पास है ये तो ए है और ये बी है। दस वर्ष पूर्व का मतलब है प्लस दस कर देता हूँ मैं, दस ईयर्स। दस वर्ष पूर्व इनकी आयु का अनुपात है थ्री अनुपात एक, और दस वर्ष बाद, सॉरी दस वर्ष पूर्व का एक मिनट, दस वर्ष पूर्व हो गया माइनस का दस, और दस वर्ष बाद मतलब दस प्लस दस का हम कर सकते हैं दो अनुपात एक हो जाएगा।
दस वर्ष बाद ये हो जाएगा दो अनुपात एक में ये हो जाएगा। समझ गए? तो उनकी वर्तमान आयु का योग क्या होगा? तो वही बात है, दो अनुपात, एक मिनट ग्रीन कलर ले लेता हूँ मैं समझाने के लिए। हाँ, दो से तीन में यूनिफॉर्म है एक का और एक से एक में जीरो है, मतलब यूनिफॉर्म तो नहीं है। यूनिफॉर्म बनाने के लिए हम यूनिफॉर्म बनाने के लिए हम करेंगे इनको गुणा करते हैं। तीन से और एक में डिफरेंस आ गया दो का और दो से एक में डिफरेंस आ गया एक का, नया यूनिफॉर्म आ गया इनका एक गुणा तीन तीन, एक गुणा एक, दो गुणा चार, दो गुणा दो चार और दो गुणा एक दो। अब यूनिफॉर्म आ गया तीन से चार में आ गया एक का और एक से दो में आ गया एक का, लेकिन ये कह रहा है प्लस माइनस दस से प्लस दस में आ गया बीस वर्ष का और ये कह रहा है नहीं एक पॉइंट का आ गया। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन को छोटा कर लेते हैं, हाँ, और हम कह सकते हैं क्वेश्चन के हिसाब से कि एक पॉइंट की वैल्यू कितनी आ गई, बीस ईयर से आ गई, बीस साल आ गई। पूछा क्या है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में वापस आते हैं और क्वेश्चन में पूछा है कि उनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करें। देखते हैं, इसको छोटा करते हैं, वर्तमान आयु का योग देखते हैं। ये अपने पास ब्लैक कलर ले लिया हमने। अब एक पॉइंट की वैल्यू बीस वर्ष आई, अपने पास वर्तमान का कुछ नहीं दे रखा, अपने पास दे रखा है माइनस दस और प्लस दस, मतलब माइनस दस वर्ष का मतलब दस वर्ष पूरा और प्लस दस का मतलब हो गया दस साल बाद। तो हम कोई सा भी उठा लेते हैं, चलो हम दस वर्ष बाद का उठा लेते हैं इस बार। दस वर्ष बाद का रेशियो कितना है, ग्रीन कलर से देखिए, दस वर्ष बाद का रेशियो है चार अनुपात दो है। तो गुणा करते हैं, चार गुणा ट्वेंटी और टू गुणा ट्वेंटी, बीस चौक अस्सी और चालीस, कितना आ गया, दस वर्ष बाद का लिया है। तो वर्तमान का मतलब दस वर्ष बाद और वर्तमान मतलब हमने दस साल पहले ले लिया, दस साल ज़्यादा ले लिया तो घटा देते हैं, तो माइनस का दस कर देते हैं और इसमें भी माइनस का दस कर देते हैं। कितना आ गया, ये आ गया सत्तर और ये आ गया तीस, और योग कितना है दस प्लस तीस इक्वल टू कितना आ गया सौ। तो अपने पास आंसर आ गया सौ। और ऑप्शन में देखो कोई आंसर सौ भी होगा, कहीं लिखा होगा, तो अपने फर्स्ट ही आंसर देख लेते हैं, इज द सौ। मैं दोबारा बता देता हूँ, क्वेश्चन में दे रखा है दस साल पूर्व, मतलब माइनस का दस में तीन अनुपात दस वर्ष पूर्व तीन अनुपात एक था और दस साल बाद हो जाएगा दो अनुपात एक। हमने देखा दो से तीन में तो एक की आ गई और एक से एक में जीरो है, मतलब यूनिफॉर्म नहीं। यूनिफॉर्म बनाने के लिए जो रेशियो का जो डिफरेंस है उनको एक दूसरे से मल्टीपल करते हैं। तीन से एक में ले जाने की डिफरेंस आ गया दो का, इसको नीचे वाले से गुणा करते हैं। दो से एक का डिफरेंस है एक का, इसको ऊपर वाले से गुणा करते हैं। नया रेशियो आता है थ्री अनुपात एक और फोर अनुपात टू आता है। तीन से चार में एक का और एक से दो में एक का आ गया। लेकिन हमें देखते हैं दस वर्ष पूर्व और दस साल बाद इनका अंतर आ गया बीस साल। ये बोल रहा है एक का, तो ए बोल रहा है एक का, एक पॉइंट की वैल्यू बीस साल आ गई। हमें दे रखा है या तो दस वर्ष पूर्व का, दस वर्ष बाद का, हमें ये नहीं दे रखा कि वर्तमान का। तो हम दस वर्ष बाद का उठाते हैं तो चार और तीन दो था नए रेशियो में दस वर्ष बाद का, तो एक पॉइंट की वैल्यू बीस है तो बीस बीस दोनों गुणा कर देते हैं, बीस चौका अस्सी और बीस दूनी चालीस है। तो दस वर्ष हमें दस साल बाद का हमने निकाल लिया, हमें वर्तमान का चाहिए, मतलब माइनस से दस कर देते हैं तो वर्तमान में आ जाएंगे, माइनस का दोनों में दस किया, सत्तर और तीस आ गया, ये सत्तर है और सत्तर और तीस इक्वल टू सौ हो गया, तो सौ साल इनकी एज है। तो इस प्रकार से हमने क्वेश्चंस किया और आप सभी को थैंक यू इतने केयरफुली से सुनने के लिए। और अगर वीडियो पसंद आया, अगर क्वेश्चंस में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में कर सकते हैं और बता सकते हैं। अगर आपका कोई अलग से क्वेश्चन है तो वो बता दें, मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपका ये क्वेश्चन से डाउट सॉल्व कर दूंगा। और जाने से पहले मैं ये बात कहूँगा कि आप एक बार जाने से पहले अपना ये यूट्यूब चैनल EkClassOr इसको सब्सक्राइब करते जाना, जिससे क्या होगा कि मुझे भी लगेगा कि हाँ मैंने मेहनत की है और आपको भी समझ में आया है। और आपको कैसा भी रिव्यू देना है आप कमेंट में दे सकते हैं। थैंक यू और जय हिंद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, और जिस पे नेक्स्ट लेक्चर में भी एज के क्वेश्चंस होंगे जो प्रीवियस ईयर्स के भी होंगे और कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे। जैसे ये क्वेश्चंस थे, ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको गौर से देखना। और लास्ट में बोलते हैं हम अपने जय हिंद भाइयों। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद। आपको टाइम दिखा देता हूँ मैं आपको, देख लो बारह तैंतीस हो रहा है, मतलब रात के बारह तैंतीस। तो थैंक यू, मिलते हैं।